Hello everyone and welcome back to UGC NET Mentor. I hope you all are doing well. Guys, आज की इस वीडियो में हम एनालिसिस करेंगे 9th of October 2020 को हुए सेकंड शिफ्ट में जो एग्जाम हुआ था NTA UGC NET का, आज हम उस एग्जाम का एनालिसिस करेंगे। सो गाइज मेक श्योर आप इस वीडियो को एंड तक देखना, because अगर कोई क्वेश्चन रिपीट होता है या इनमें से किसी टॉपिक पे इनडायरेक्ट वे में क्वेश्चन पूछा जाता है तो डेफिनेटली आप उसका आंसर कर पाएंगे, because यहाँ पर मैं हर एक क्वेश्चन को अच्छे से एक्सप्लेन करूंगा और आपको काफी सारी नई नई ट्रिक्स पता चलेंगी, ताकि आप उन ट्रिक्स को, उन टिप्स एंड ट्रिक्स को आप आने, अपने आने वाले अपकमिंग एग्जाम में यूज कर पाओ। सो गाइज वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि मैं इस चैनल पे आपको UGC NET से रिलेटेड सारी अपडेट देता रहता हूं और साथ ही किसी गवर्नमेंट कॉलेज या किसी गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी में असिस्टेंट प्रोफेसर या एसोसिएट प्रोफेसर की वैकेंसी निकलती है तो उससे रिलेटेड अपडेट भी मैं आपको यहाँ पे देता रहता हूँ। सो गाइज मेक श्योर आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि अपकमिंग वीडियोस का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलता रहे। तो गाइस चलिए स्टार्ट करते हैं जल्दी से वीडियो। फर्स्ट क्वेश्चन था आपका, आपको दिख रहा होगा आपकी स्क्रीन पे 60, 30, 20, 15। नेक्स्ट टू टर्म आपको बताने थे कि यहाँ पर नेक्स्ट टू टर्म क्या होंगे। तो यहाँ पर जो नेक्स्ट टू टर्म होंगे हो जाएगा 12 एंड 10। तो यहाँ पर यहाँ पर जो स्टार्ट जो नेक्स्ट टू टर्म बनेंगे वो किस तरीके से हमें निकालने हैं, यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि जो यहाँ पर आपको फर्स्ट नंबर गिवन था 60, इसी नंबर का सारा खेल था, इसी नंबर को आपको डिवाइड करना था पहले 1 से, तो 60 आ जाएगा। Then second दो नंबर दो से डिवाइड करेंगे तो 30 आ जाएगा। Then इसी 60 को हम 3 से डिवाइड करेंगे तो 20 आ जाएगा। 60 को हम 4 से डिवाइड करेंगे तो 15 आ जाएगा। तो उसके बाद हम किससे डिवाइड करेंगे, 1 2 3 4, 4 तक पहुंच चुका है तो हम 5 से डिवाइड करेंगे और 6 से डिवाइड करेंगे। तो then हम जब हम इस नंबर को 5 से डिवाइड करेंगे तो 12 5 जा 60 होता है तो 12 आ जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट नंबर जो बनेगा आपका 12, then उसके बाद हम 6 से डिवाइड करेंगे तो कितना हो जाएगा 10। तो इस तरीके से आपको इस नंबर सीरीज को सॉल्व करना था। काफी ट्रिकी क्वेश्चन था ये और बहुत जल्दी इस टाइप के क्वेश्चन जो है वो दिमाग में हमारे क्लिक नहीं करते हैं। सो नो प्रॉब्लम, चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन था आपका, if 5472 is equal to 9, 6342 is equal to 6, 7584 is equal to 6, 9237 is equal to what. आपको बताना है कि यहाँ पर ये जो नंबर है इसका यहाँ पर क्या आना चाहिए। तो यहाँ पर आपको ऑप्शन गिवन है, तो यहाँ पर राइट ऑप्शन था option number 3, I think option number B है राइट आंसर 3। यहाँ पर गाइज ये ए नहीं है, यहाँ पर ये बी है। ऑप्शन नंबर जो है आपका B three, this is the right answer. अब इसका एक्सप्लेनेशन क्या है मैं आपको दिखा देता हूँ, एक्सप्लेनेशन क्या है इसका। आपको करना क्या था, जो यहाँ पर डिजिट गिवन है ना, ये जो आपको डिजिट गिवन है 5472, 6342, इन्हीं को आपस में ऐड करना था। मैं दिखा देता हूँ कैसे। जैसे यहाँ पे नंबर गिवन था आपको 5472, ये फर्स्ट नंबर जो है 5472, यहाँ पर हमें इन डिजिट को ऐड करना था 5 प्लस 4 प्लस 7 प्लस 2, इन सभी को हमने ऐड कर दिया तो कितना आ गया 18। अब 18 जो नंबर आएगा उसको भी आपस में हम ऐड करेंगे 1 प्लस 8 तो कितना आ जाएगा 9। सो this was the 9, इस तरीके से 9 आया था। ऐसे ही हम नेक्स्ट नंबर के करेंगे 6342 का, तो सिक्स थ्री फोर टू को जब आप ऐड करेंगे इंडिविजुअली तो नंबर आ जाएगा फिफ्टीन, और फिफ्टीन को दोबारा से हम इंडिविजुअली ऐड करेंगे तो आ जाएगा six. That was the given number six. ऐसी नेक्स्ट नंबर था आपका सेवन फाइव एट फोर, इसको भी इसको भी हम सेम सेम टू सेम ऐसे ही ऐड करेंगे, seven plus five plus eight plus four, then twenty four आ जाएगा। Then दोबारा से आपको इंडिविजुअली नंबर उसको ऐड करना है, टू प्लस फोर कितना हो जाएगा six, that was the given number. अब I think सबको समझ में आ गया होगा nine two three nine two three seven के साथ हमें क्या करना है, इनको आपस में इंडिविजुअली हम ऐड करेंगे, nine plus two plus three plus seven twenty one आ जाएगा। देन ट्वेंटी वन को हम इंडिविजुअली दोबारा से ऐड कर देंगे, टू प्लस वन तो क्या आ जाएगा थ्री। सो यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा, option number B, that is three. I think सभी को क्लियर हो गया होगा गाइज, और किसी को डाउट हो तो प्लीज नीचे कमेंट करके बताना मुझे। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन था आपका, what was the main aim of education during ancient India. Ancient India में एजुकेशन का मेन मोटिव क्या था, मेन पर्पस क्या था? तो यहाँ पर पहला ऑप्शन था लिबरेशन एंड इमेंसिपेशन। इसका मतलब क्या होता है, मुक्ति एंड मोक्ष। आपको पता होगा मुक्ति एंड मोक्ष क्या होते हैं, पहले टाइम पे भी बहुत चर्चा में आई मीन होता था ये। Material development, then fulfilment of vocational need and calculation of social value. So guys, इसका मुझे एग्जैक्ट आंसर तो नहीं पता है, जहां तक मुझे लगता है कि सोशल वैल्यू को लेकर के हो सकता है ऑप्शन, या may be liberation and emancipation भी हो सकता है कि मुक्ति एंड मोक्ष की तरफ बच्चों को ज्यादा पढ़ाई लिखाई करवाई जाती थी। सो गाइस, मुझे इसका एग्जैक्ट आंसर नहीं पता, अगर आप लोगों को कुछ आइडिया हो तो मुझे कमेंट करके बताना। जहां तक मुझे लगता है कि ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो सकता है, ऐसा मुझे लगता है पर्सनली, मुझे एग्जैक्ट आंसर नहीं पता कि क्या होगा, तो मैंने यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी डाल दिया। अगर आप लोगों को पता हो, कुछ आइडिया हो तो प्लीज कमेंट करके बताना कि इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो सकता है, नहीं तो जब आपकी फाइनल आंसर की आएगी तो वहां पता चलेगा कि इसका राइट आंसर क्या था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। Open university in India were based on the recommendation on which of the following. India में जो ओपन यूनिवर्सिटी ओपन हुई हैं, खुली खुली हैं, चलती हैं, वो किसके रिकमेंडेशन पे ओपन यूनिवर्सिटी का जो कंसेप्ट था वो लेके आया था, आए, लेके आया गया था इंडिया में। तो यहाँ पे चार ऑप्शन गिवन है। आपका जो फोर्थ ऑप्शन है वो एग्जैक्ट याद नहीं है स्टूडेंट्स को, बस ईयर याद था तो मैंने यहाँ पर ईयर डाल दिया है। एग्जैक्ट यहाँ पर कौन सा क्या लिखा हुआ था तो एग्जैक्ट याद नहीं है, तो कोई बात नहीं, वैसे भी राइट आंसर नहीं था आपका option number D. Option number B is the right answer, that is Kothari commission 1964। इसके रिकमेंडेशन पर ओपन यूनिवर्सिटी बनी थी इंडिया में। तो एक बार देख लेते हैं कोठारी कमीशन क्या था और किसने किस तरीके से बनाया गया था ये। National education commission 1964 1966, guys ये है, मतलब ये ओरिजिनली नाम था उसका, जिसको popularly known as Kothari commission भी कहा जाता है, ठीक है। सो मेन नाम था नेशनल एजुकेशन कमीशन, जिसको हम कोठारी कमीशन के नाम से भी जानते हैं। Was an ad hoc commission set up by the government of India to examine all the aspect of educational sector in India, to evolve a general pattern of education and to advise guidelines and policies for the development of education in India. It was formed on 14 July 1964 under the chairmanship of Daulat Singh Kothari.
Then then chairman of the University Grant Commission. उस टाइम पर जो चेयरमैन थे UGC के, उनके चेयरमैनशिप के अंडर इस कमीशन को बनाया गया था। तो कोठारी कमीशन ने रिकमेंडेशन दी थी कि हमें इंडिया में ओपन यूनिवर्सिटी खोलने की जरूरत है 1964 1966 के around. So guys this was the Kothari commission. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। डिस्टेंस, हाँ गाइस ये क्वेश्चन जो है डिस्टेंस वाला काफी इजी क्वेश्चन था। अगर आपको छोटी सी ट्रिक पता है तो विद इन सेकेंड आप इसका आंसर निकाल सकते हैं। ऐसे एक सेम क्वेश्चन मैंने इस डिस्टेंस, स्पीड एंड डिस्टेंस का क्वेश्चन कराया था अपनी प्रीवियस वीडियो में, तो वहां पर और इस क्वेश्चन में काफी डिफरेंस है। मैं बता देता हूं उसमें, इसमें और उसमें क्या डिफरेंस है और इस टाइप के क्वेश्चन को आपको कैसे अटेम्प्ट करना है। सो गाइस क्वेश्चन में लिखा था distance between A and B is 360 kilometre, a car travel from A to B with 40 kilometre and B to A with 50 kilometre, then average speed of the car. Guys जब भी ऐसा क्वेश्चन बोला जाए कि दो पॉइंट है, एक ए है और एक बी है, पहले आप यहां से यहां पे आते हो किसी और स्पीड से, दैट वाज 40 किलोमीटर, और जब वापसी जाते हो तो किसी और स्पीड से जाते हो, दैट इज 50 किलोमीटर। तो अगर कभी ऐसा क्वेश्चन आए जहां पर जो डिस्टेंस है दैट इज फिक्स, उसी डिस्टेंस को आप कवर कर रहे हो अप डाउन में अलग अलग स्पीड से, तो अगर इस टाइप का क्वेश्चन बनेगा तो फॉर्मूला होता है, मैं बता देता हूं फॉर्मूला क्या होता है। उस केस में हमारा फॉर्मूला हो जाता है ये वाला, एवरेज स्पीड निकालेंगे हम इस फॉर्मूले के according. Average speed, speed is equal to 2 speed 1 multiply by speed 2 divide by speed 1 plus speed 2। Guys इस फॉर्मूले को यूज करेंगे हम इस क्वेश्चन में। और इससे पहले जो मैंने क्वेश्चन कराया था, आई थिंक इससे पहले वाले जो एग्जाम में क्वेश्चन आया था वहां पर हमने इस फॉर्मूले का यूज करना था। और जो आपकी एवरेज स्पीड होती है उसका फॉर्मूला होता है total distance divide by total time. तो इस टाइप का फॉर्मूला हम तब यूज करेंगे जब आपको अलग अलग स्पीड गिवन हो प्लस टाइम गिवन हो, और कई बार ऐसा हो कि डिस्टेंस अलग अलग गिवन हो, लाइक डिस्टेंस ही आप अलग कवर कर रहे हो, 40 किलोमीटर कवर कर रहे हो, 100 किलोमीटर की डिस्टेंस है, 50 किलोमीटर कर रहे हो तब 200 किलोमीटर की डिस्टेंस है, इस तरीके से होगा तब ये वाला क्वेश्चन हम, तब हम ये वाला फॉर्मूला यूज करेंगे। बट यहाँ पर क्या है, डिस्टेंस इज कॉमन, डिस्टेंस जो है वो 360 किलोमीटर है दोनों के लिए। तो इस टाइप के क्वेश्चन का जो करने का मेथड है तो हम शॉर्ट ट्रिक से, शॉर्ट, शॉर्ट ट्रिक से करेंगे, सॉरी शॉर्ट ट्रिक अप्लाई अपनाएंगे। यहाँ पर हम, यहाँ पर आपको फॉर्मूला दिख रहा होगा, इसी फॉर्मूले को आपको अप्लाई करना है and then you will get the answer within second. तो यहाँ पर क्या करना है, 2 स्पीड 1 कितनी थी, 40 किलोमीटर की स्पीड थी, देन सेकंड स्पीड थी 50 किलोमीटर, तो 2 मल्टीप्लाई बाय 40 मल्टीप्लाई बाय 50, सिंपल, डिवाइड बाय उसी स्पीड को हम ऐड कर देंगे, तो 40 प्लस 50 कितना हो जाएगा, 90। तो जब आप इसको डिवाइड करेंगे तो कितना निकल के आएगा, 45। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा, 45 kilometre, that is option number A. So guys I think सभी को समझ में आ गया होगा। ओके नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। हाँ ये क्वेश्चन भी काफी अच्छा था। If passing marks is 36% and one got 90 mark and failed by 9 marks, then what is the total marks. Guys देखो कितना इजी क्वेश्चन है।
पासिंग मार्क्स जो 36% है, ठीक है। एक बच्चे के 90 मार्क्स आते हैं, देन वो 9 मार्क्स से फेल हो जाता है, मतलब अगर उसके 99 मार्क्स आते तो वो पास हो जाता, मतलब तो यही हुआ ना, एक स्टूडेंट के 90 मार्क्स आए हैं और वो फेल हो गया, तो 90 मार्क्स लाके फेल हो गया, 9 मार्क्स और लिया था तो वो पास हो जाता, ठीक है। तो 90 प्लस 9 कितना हो जाएगा, 99। तो यहाँ पर पासिंग मार्क्स कितने, 99, that is equal to 36%, क्योंकि परसेंटेज फॉर्म में गिवन है कि 36% इज द पासिंग मार्क्स। तो 99 marks that is is equal to 36%। I think ये कंसेप्ट सभी को समझ में आ गया होगा। अगर ये समझ में आ गया है तो आपको क्वेश्चन पूरा अच्छे से समझ में आ जाएगा जो अब मैं एक्सप्लेनेशन देने वाला हूँ। तो यहाँ पर जो राइट आंसर है that is option number D, that is 275। तो इसका एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं एक बार। Suppose the total marks are x, total marks कितने हैं, एक्स। अब टोटल मार्क्स के बाद हमने लेट कर लिया, देन 36% जो है एक्स का वो कितना होगा, 99। सिंपल है, मैंने अभी बताया था आपकी तो जो पासिंग मार्क्स है वो 36% है, ठीक है। और 90 मार्क्स वो लेके आया, 9 मार्क्स से फेल हो गया है, तो 90 प्लस 9, 99 मार्क्स जो अगर लेके आता तो वो पास हो जाता। इसका मतलब पासिंग मार्क्स 36% है, तो 36% ऑफ एक्स, टोटल मार्क्स का 36% अगर निकालेंगे तो 99 निकल के आएगा, दैट इज पासिंग मार्क्स। तो यहाँ पर क्या करना है आपको, एक्स को यहीं रखना है, 100 को लेके जाएंगे हम इधर 99 के पास, तो इधर आ गया और डिवीजन में आ जाएगा 36। उसके बाद इसको हम जब सॉल्व करेंगे तो आंसर आ जाएगा 275, that is option number D. Okay, so guys I think सबको समझ में आ गया होगा। इजी क्वेश्चन था, इतना टफ क्वेश्चन नहीं था ये। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन था आपका, find the type of logic in the following sentence. Devdutt is either in house और elsewhere, Devdutt is not inside the house, therefore Devdutt is elsewhere. So guys जब भी आपको मैं ट्रिक बताता हूँ, यहाँ पर जो ये लॉजिक लगता है, यहाँ पर जब भी तीन स्टेटमेंट गिवन हो अलग अलग तरीके से, उसी उसी स्टेटमेंट को बार बार बोला जा रहा है किसी दूसरे दूसरे वे में, तो समझ लेना, मतलब उन, उन्हीं में से किसी एक ऑब्जेक्ट की बात हो रही है बार बार, तो समझ लेना कि यहाँ पर अर्थपट्टी की बात की जा रही है। इसी सेम टॉपिक को, अर्थपट्टी को मैंने एक्सप्लेन किया था अपने एग्जाम्पल में जब मैंने इंडियन लॉजिक कराया था, तो उससे मिलता जुलता क्वेश्चन आया है ये। मैंने ये नहीं कह रहा कि सेम क्वेश्चन आया है। जो मॉर्निंग शिफ्ट में क्वेश्चन था that, uh, that person is fat, he did not in at day time so that he eat in night, तो इस टाइप का जो क्वेश्चन था वो तो सेम टू सेम क्वेश्चन आ गया था जो मैंने कराया था। और यहाँ पर ये वाला जो क्वेश्चन है थोड़ा इनडायरेक्ट वे में आया था, लेकिन जिन बच्चों ने मेरी वीडियो से देखा होगा अर्थपट्टी यानी इंडियन लॉजिक पढ़ा होगा, वो स्टूडेंट्स इस क्वेश्चन को जरूर अटेम्प्ट करके आ पाए होंगे और, अ, उन क्वेश्चन का जो को-, अ, इसका जो आंसर होगा उनका सही होगा। सो गाइस एक बार मैं दिखा देता हूँ मैं किस वीडियो की बात कर रहा हूँ। यहाँ पर मैंने इस वीडियो में एक्सप्लेन किया था unit number 6, that was Indian logic, episode number 7 में मैंने इस टाइप के क्वेश्चन कराए हुए हैं, तो आप एक बार गो थ्रू कर लेना। मैं इस वीडियो का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। हमने इस, अ, चैनल पर इस बार जारे पक्का सीरीज करके चलाया हुआ है, जिसपे हम लोग हर एक एपिसोड को क-, हर एक यूनिट को कवर कर रहे हैं। हमने डेटा इंटरप्रिटेशन किया था अभी, अ, दो चार दिन पहले की बात है, हमने एपिसोड 8 लेके आए थे। इससे पहले हमने एपिसोड 4, 5, 3, अ, 1, 2, 3 सारे हमने कवर कर लिए हैं ऑलरेडी। तो हम हर एक यूनिट के इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज डिस्कस कर रहे हैं, जिसमें से डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं एग्जाम में। तो डेफिनेटली जो चीज है, हैं आपके जो एपिसोड हैं ये डेफिनेटली आपकी काफी हेल्प करेंगे, तो एक बार जरूर गो थ्रू कर लेना। इन सभी एपिसोड के जो लिंक है मैं इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन था आपका, In a certain sum after two years with 6% annual rate of interest, give simple interest of rupees 300, then with same rate and time how much will be the compound interest. आपको बताना है कि कंपाउंड इंटरेस्ट कितना होगा उसी सेम प्रिंसिपल अमाउंट पे और सेम टाइम और सेम रेट पर। तो एक बार देख लीजिए गाइस, यहाँ पर क्वेश्चन में आ, हमें किस तरीके से इसको सॉल्व करना था। इसका राइट आंसर आएगा 309। तो इसका एक्सप्लेनेशन क्या है आपको पता होगा, simple interest is equal to P into R into T divide by hundred. तो इसी फॉर्मूले को आपको अप्लाई करना है प्रिंसिपल निकालने के लिए। Then आपको एक बार प्रिंसिपल पता चल जाएगा, then you can easily calculate compound interest. तो सबसे पहले हमारा पहला स्टेप क्या होगा, प्रिंसिपल अमाउंट निकालना। तो हमने सपोज कर लिया principal amount is x, so 300 that is simple interest जो कि आपको क्वेश्चन में गिवन है। 300 जो आपका सिंपल इंटरेस्ट है, दो साल का टाइम है, 6% का रेट है। तो क्या करना है, सिंपल इंटरेस्ट हो गया आपका यहाँ पर 600 और सॉरी 300, और प्रिंसिपल अमाउंट हमने एक्स मान लिया है, रेट आपको 6% गिवन है, टाइम है टू इयर्स का, डिवाइड बाय 100। उसके बाद क्या करना है, आपको एक्स निकालना है, तो एक्स आ जाएगा इधर, ये आ जाएगा डिवीजन में, तो सिक्स इंटू टू ये आ जाएगा डिवीजन में, और थ्री इंटू हंड्रेड ये हो जाएंगे एक साथ। तो जब इसको हम सिंप्लीफाई करेंगे तो कितना आ जाएगा 2500, that is your principal amount. ये आपका प्रिंसिपल अमाउंट है। अब एक बार आपको प्रिंसिपल अमाउंट पता चल गया, so now you can easily calculate compound interest. तो मैं बता देता हूँ कंपाउंड इंटरेस्ट को कैलकुलेट करने के दो रास्ते हैं। एक तो आपका ये कि आप डायरेक्ट वाला फॉर्मूला अप्लाई करो, जहां पे आप निकालते हो अमाउंट, याद करो वाला formula, principal one plus R divide by N divide by hundred की पावर एन। इस तरीके से आपका फॉर्मूला होता है, आप इसे अप्लाई करो, जो वैल्यू निकल के आएगी उसमें से हम 2500 को माइनस कर देंगे तो आपका आंसर निकल के आ जाएगा। एक तो ये रास्ता है। एक तरीका ये है कि आप ऐसे कर सकते हो जैसे मैंने बताया है कि जो फर्स्ट ईयर का आपका इंटरेस्ट होता है that is same, first year का इंटरेस्ट सेम रहता है, चाहे आप कंपाउंड इंटरेस्ट निकाल रहे हो चाहे सिंपल इंटरेस्ट निकाल रहे हो। तो 2500 का जब आप फर्स्ट ईयर का निकालेंगे 6% के रेट से तो 150 निकल के आएगा, ये फर्स्ट ईयर का इंटरेस्ट हो गया। जब आप सेकंड ईयर का इंटरेस्ट निकालेंगे, कंपाउंड इंटरेस्ट की बात कर रहा हूं, तो फर्स्ट ईयर का जो, जो सेकंड ईयर का कंपाउंड इंटरेस्ट निकलेगा वो 150 तो सेम रहेगा, जो आपका फर्स्ट ईयर का लगा है वो रहेगा, प्लस जो इस पे भी मतलब इंटरेस्ट लगेगा, डबल इंटरेस्ट लगता है कंपाउंडिंग इंटरेस्ट में, तो इंटरेस्ट पे भी इंटरेस्ट लगता है, तो 150 का आप 6% निकाल देंगे दोबारा से तो कितना आ जाएगा 9 रुपीज। तो सेकंड ईयर क्या हो जाएगा 150 प्लस 9 तो कितना आ जाएगा 159। तो फर्स्ट ईयर का 150, सेकंड ईयर का 159, तो दोनों का सम टोटल करने में कितना आ जाएगा 309 रुपीज। गाइस अगर इस क्वेश्चन में आपको डाउट हो, अगर ये चीज समझ ना आ रही हो तो आप इस फॉर्मूले का यूज करके भी निकाल सकते हैं, जहां पर हम लोग, मैंने जैसे अभी आपको बताया है, प्रिंसिपल अमाउंट यहाँ पे होता है वन प्लस, जो हमने बचपन से पढ़ा है ना formula, divide by hundred multiply by N, ये हम बचपन से पढ़ते हुए आए हैं। तो इस फॉर्मूले का यूज करके जब आप निकालेंगे अमाउंट तो अमाउंट निकल जाएगा, अमाउंट में से माइनस कर दो प्रिंसिपल अमाउंट, तो आपको बीच जो डिफरेंस होगा that will be compound interest.
तो आप इस फॉर्मूले से भी इस क्वेश्चन को कर सकते हैं। ओके गाइस, तो, तो सो आई थिंक सबको समझ में आ गया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। <clears throat> अब हम ओवरऑल बात कर लेते हैं कि क्वेश्चन ओवरऑल कैसा था। तो जो डीआई का लेवल था वो मॉडरेट लेवल का था, बिकॉज इसमें थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स कैलकुलेशन गिवन थी, एवरेज पूछा गया था, परसेंटेज, रेशियो, इन सब के ऊपर क्वेश्चन बने थे डीआई में। तो काफी बच्चों ने बताया कि मुझे एक पॉइंट में थे क्वेश्चन, पॉइंट में वैल्यूज थी, तो काफी ऐड करना सब्ट्रैक्ट करना थोड़ा सा टफ था। आरसी इजी था, कुछ बच्चों को मॉडरेट भी लगा, कुछ बच्चों को इजी लगा। टीचिंग एप्टीट्यूड से क्वेश्चन बना था, ट्रांसफॉर्मेटिव टीचिंग थी, स्वयं से क्वेश्चन बना था, ई यंत्र से क्वेश्चन बना था। तो एक बार इन सबको गो थ्रू कर लेना। स्वयं से ज्यादातर क्वेश्चन बन रहे हैं, स्वयं एंड स्वयं प्रभा से, तो एक बार इसको पढ़ लेना। मूक की फुल फॉर्म पढ़ लेना, मूक की फुल फॉर्म इंपॉर्टेंट है, M W C MOOC, massive online, massive open online courses, MOOC की फुल फॉर्म इंपॉर्टेंट है, ये देख लेना एक बार। कम्युनिकेशन से क्वेश्चन बना था, एलिमेंट्स ऑफ कम्युनिकेशन पे। करंट अफेयर से एक क्वेश्चन आया था और वो भी एजुकेशन से रिलेटेड था आई थिंक. एनवायरमेंटल इश्यूज पे क्वेश्चन था, कार्बन एमिशन क्रोनोलॉजी में ऑर्डर में लगाना था आपको। इंडियन लॉजी पे क्वेश्चन था, आस्तिक, आस्तिक और नास्तिक कौन होते हैं, एक बार आस्तिक और नास्तिक पे शायद आई थिंक क्वेश्चन बना था, मुझे स्टूडेंट्स ने बताया है। एंड व्याप्ति पे क्वेश्चन पूछा गया था। नंबर सीरीज मैंने अभी आपको ऊपर बताई है, नंबर सीरीज जिसमें 60 से हम नंबर को डिवाइड कर रहे हैं, उस पर क्वेश्चन था। आईटीसी था, मैचिंग करना था आपको, रैम, सीपीयू, डीवीडी, रोम, इन सब की मैचिंग करनी थी। सो ये सारे क्वेश्चन थे। तो आई थिंक क्वेश्चन जो पेपर था सेकंड शिफ्ट, मुझे ऐसा लगता है कि सेकंड शिफ्ट का थोड़ा सा टफ था मॉर्निंग शिफ्ट से, ऐसा मुझे लगता है पर्सनली, बिकॉज मैंने दोनों पेपर का एनालिसिस किया है। तो मुझे ऐसा लगता है कि जो फर्स्ट शिफ्ट शिफ्ट थी ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ अक्टूबर को, उसका पेपर जो थोड़ा थोड़ा सा ईजी था as compare with the second shift. तो गाइस कोई बात नहीं, uh, अपनी अपनी लक की बात है कि कैसा क्वेश्चन आपके सामने आए हैं, किस टाइप के क्वेश्चन बने हैं। सो डोंट वरी, अगर किसी का NET क्लियर नहीं होता तो प्लीज टेंशन मत लेना बिल्कुल भी। UGC NET MENTOR हमेशा आपके साथ है। जैसे ही दोबारा से फॉर्म निकलेंगे हम दोबारा से प्रिपरेशन स्टार्ट करेंगे और इस बार मैं बहुत अच्छे से जबरदस्त तरीके से प्रिपरेशन कराने वाला हूँ। पेपर वन की प्रिपरेशन तो समझ लो मेरे जिम्मे छोड़ दो आप लोग, बिल्कुल without any cost, free of cost आप लोगों को मैं प्रिपरेशन कराऊंगा। पेपर वन की हर एक यूनिट को हम अच्छे से कवर करेंगे, वो कोई भी यूनिट हो, यूनिट वन से लेकर यूनिट टेन तक हम एक एक टॉपिक पढ़ने वाले हैं अपकमिंग डेज में। सो गाइज मेक श्योर आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। अगर आपको ऐसा लगता है कि अपकमिंग डेज में आप प्रिपरेशन करोगे UGC NET की, तो डेफिनेटली आपको बहुत ज्यादा वैल्यूएबल चैनल आपको जो है इस टाइम पर एट प्रेजेंट आपको ये इन फ्यूचर मिलेगा। सो गाइज आज की इस वीडियो में इतना ही, और मेरे पास UGC NET के नोट्स अवेलेबल हैं, तो आप लोग मुझे इन नोट्स के रिगार्डिंग कांटेक्ट कर सकते हैं। UGC NET ने, UGC NET MENTOR ने ये नोट्स प्रिपेयर किए हैं। और गाइज मैंने खुद अपने अपना three time three times UGC NET qualify किया है, वन टाइम मैंने जेआरएफ निकाला हुआ है। सो गाइज मुझे अच्छे से पता है कि कहाँ से किस टाइप के क्वेश्चन बन सकते हैं। तो मैंने और मेरी एक दो फ्रेंड्स भी हैं जो टीचर हैं, पढ़ा रहे हैं कॉलेज में, हम सभी ने मिलकर के नोट्स को बनाए हैं। जो पेपर वन के नोट्स हैं वो इंग्लिश मीडियम में अवेलेबल है फिलहाल अभी, तो आप इन नोट्स के रिगार्डिंग मुझसे क्वेरी कर सकते हैं। इन नोट्स के डेमो पेजेस मांग सकते हैं, चार पाँच आठ दस पेजेस में सेंड कर दूंगा। अगर आपको अच्छे लगते हैं, वैल्यूएबल लगते हैं, तो आप मुझसे परचेज कर सकते हैं।
गाइज ये नोट्स जो हैं वो कंप्लीटली एग्जाम ओरिएंटेड है, बिकॉज इसमें हमने एक एक टॉपिक को अच्छे से कवर किया है एंड प्लस हमने इसमें हर एक यूनिट के पीछे एमसीक्यूज लगाए हैं और एट द एंड हमने प्रीवियस ईयर के पेपर लगा दिए with solution. So that is more than enough. अगर आप इतना कर लेते हैं तो आप अच्छा स्कोर कर पाएंगे पेपर वन में। एंड गाइज जिसके भी पास, जिसके भी पास मेरे नोट्स अवेलेबल रहेंगे उनके लिए जो अपकमिंग वीडियोस होंगी बहुत हेल्पफुल रहने वाली हैं, बिकॉज मैं नोट से और, uh, नोट से ही कुछ टॉपिक उठा उठा करके इसमें एक्सप्लेन करूंगा, तो आप उन चीज को, चीजों को कनेक्ट कर पाएंगे जो आप पहले से पढ़ के बैठे होंगे। So that will be more effective according to me. So guys, आज की वीडियो में इतना, इतना ही। और, और आप लोग प्लीज मुझे कमेंट करके बताना कि वीडियो कैसी लगी। आप लोगों के जो कमेंट है मेरे लिए बहुत वैल्यूएबल रहते हैं, आपको, आप लोगों के कमेंट से ही मुझे मोटिवेशन मिलती है। सो प्लीज आप लोग मुझे कमेंट करके बताना। एंड गाइज आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then keep watching UGC NET Mentor. Thank you so much.